नमस्कार, पेशेंट फीडबैक में आज हम बात करेंगे एक और पेशेंट के साथ जो कि आए हैं बहुत दूर से। तो चलिए जानते हैं उनको क्या तकलीफ़ थी और आयुर्वेद लेने के बाद उन्हें कैसे लग रहा है। अ, नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार सर, मेरा नाम लतीफ़ है सर।
पूरा नाम क्या है आपका?
शेख लतीफ़ बादशाह,
शेख लतीफ़ बादशाह जी। कहाँ से आए हैं आप लतीफ़ जी?
हैदराबाद से सर।
हैदराबाद से आए। ठीक है, क्या तकलीफ़ हुई थी आपको?
मेरे को आपसे कांटेक्ट करने के टाइम में एकदम गैसेस बढ़ रहा था, बगैर कारण डकार आ रहे थे ऊपर से।
ओके,
मैं समझ में नहीं आया, मेरे आपसे कांटेक्ट किया, आपने दवा शुरू करी मेरे। जब समझ में आया कि दो तीन महीने में अब मैं ले सकता हूँ,
आपको थोड़ा आराम लगने लगा। ठीक है, कैसे शुरू हुई आपकी तकलीफ़, कैसे शुरू हुई थी?
आराम लगने लगा। सर मेरा प्रॉब्लम तो 2008 से शुरू हुआ।
2008 से।
जी, आँख में सूजन था।
हम्म। हम्म।
एक्चुअली मेरे को साइट कम हुआ था।
हम्म। मतलब दिखता नहीं था आपको, दूर का नहीं दिखता था या नज़दीक का?
हाँ दिखता साइट दूर का नहीं दिखता था सर।
ठीक है,
और आई चेकअप को गया तो थोड़ा कुछ प्रॉब्लम है, जाके आई इंस्टीट्यूट में मिलो बोल के एड्रेस दिया मेरा आके डॉक्टर के पास।
आँख के डॉक्टर के पास जाने को बोला। हम्म।
उधर जाके चेक कराया तो थोड़े दिन चेकअप के बाद बोले इन्फ्लेमेशन है आँख में, उसके लिए दवाई देना पड़ता बोल के कुछ दवाई शुरू करे।
हम्म। ठीक है,
वो स्टीराइड्स बोल के बाद में मालूम है मैं <laughs> जा
जो दवा दी थी उसमें स्टेरॉइड था। तो कितने दिन लिया था आपने वो दवा?
तो लगभग आठ से एक एक साल तक दिया सर, आठ महीने से।
एक महीने के आस, एक साल के आसपास लिया था आपने?
हाँ हाँ थोड़ा डोज ज़्यादा दे के कम करते हुए रुका दिया।
हम्म। टैपिंग करके कम किया।
हाँ और आँख के पास भी थोड़ा इंजेक्शन भी देते थे।
तो क्या हुआ फिर वो स्टेरॉइड लेने के बाद?
और वो बोले तुम्हारा इलाज हुआ, भी बाद में टच में रहो बोल के बोले।
हम्म। ठीक है,
और उसके बाद क्या हुआ, मेरे को नी पेन आ गया।
ओके।
हाँ, थोड़े दिन चल नहीं पा रहा था और हड्डी के डॉक्टर के पास गया, वो चेकअप करे, चेकअप करके आ, मतलब पूरा टेस्ट बढ़ते गया, एक ही बार में नहीं पता चला।
हम्म। हम्म।
लास्ट बोन स्कैन तक गया दो तीन महीने में, एक ही बार नहीं मालूम हुआ, करते करते बोन स्कैन तक गया।
सब रिपोर्ट करते करते आप बोन स्कैन तक गए, है ना? ठीक।
हाँ, बोन स्कैन में देख के कुछ ये कुछ बैक्टीरिया आके जहर छोड़ के गया है उसमें, टॉक्सिन, वो बॉडी उधर रख दी है, ये दवाई लेना ही पड़ेगा दो तीन साल तक बोल के बोले।
हम्म।
तभी मैं स्टीराइड से डर चुका था और दवाई चालू नहीं किया और दूसरा रास्ता ढूंढना बोल के ट्राई किया।
हम्म। ठीक है। हम्म।
पहले नेचुरोपैथी को ट्राई किया मैंने।
नेचुरोपैथी किया आपने, क्या किया आपने नेचुरोपैथी में?
जी नेचुरोपैथी में पूरा स्प्राउट सुबह सुबह लेते थे, बहुत सा कच्चा कच्चा वाला।
स्प्राउट्स। हम्म। कच्चा कच्चा खाते थे, ठीक।
हाँ, और दोपहर में जीरो साल्ट के साथ रोटी और सब्ज़ी।
और ओके सॉल्ट मतलब कुछ भी नहीं था। ओके किस चीज़ की रोटी खाते थे?
एक गेहूँ की कुछ भी हो।
और सब्जी में तेल वेल कुछ होता था नहीं?
नहीं नहीं कुछ भी नहीं।
उबला हुआ खाते थे। ठीक है और और क्या खाते थे?
और शाम के टाइम फ्रूट्स, ओनली फ्रूट्स,
फ्रूट्स खाते थे। कोई फिक्स फ्रूट था या सारे फ्रूट्स खाते?
सारे फ्रूट्स।
नेचुरोपैथी लेने के बाद क्या हुआ?
नेचुरोपैथी ऐसा एक आठ महीने नौ महीने ट्राई किया, वेट तो लॉस हुआ मेरा, थोड़ा हल्का दिखने लगा, फिर भी हाँ फिर भी कंटिन्यू किया मैंने, थोड़ा अच्छा ही बोल के।
पतले दिखने लगे।
थोड़े दिन के बाद कुछ अलग सा दिखा, फिर अरे ये नहीं दूसरा ट्राई करना बोल के फिर मिलेट्स पे गया।
तो नेचुरोपैथी क्यों बन गया आपने?
जब हल्का था लेकिन मेरे को क्रैम्प्स वो ज़्यादा आ रहे थे, बॉडी में क्रैम्प्स आ रहे थे और समझ में नहीं आया।
बॉडी में क्रैम्प्स आ रहे। और घुटना दर्द कैसा था वो नेचुरोपैथी लेने से?
वो वेट लॉस होने से थोड़ा चलने फिरने में आसान में से दर्द तो था लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था मेरे को।
उसके बाद क्या किया आपने?
उसके बाद फिर दूसरा ढूंढा, दूसरा ढूंढा तो और मिलेट्स का शुरू किया।
मिलेट्स खाना चालू किया।
हाँ,
क्या खाया आपने मिलेट्स में?
ये मिलेट्स का इडली, मिलेट्स से अम्बली और पूरा
वो कितने दिन खाया आपने?
वो लगभग एक पाँच छः महीने खाया।
पाँच छः महीने। फिर उसको खाने से क्या हुआ मिलेट्स खाने से?
मिलेट्स खाने से थोड़ा ताकत तो दिखता था लेकिन वे सूखा था दिखता था मेरा अपने आप को, सूखा दिखता था, वजन वजन तो कम हो रहा था।
शरीर सूखा दिख रहा था, वज़न कम हो रहा था क्या? ठीक।
और उसके बाद पूरा समझ में नहीं आया मेरा क्या कर रहा है कैसे हल्के। और ऐसे ही राजू दीक्षित इसके वीडियो फॉलो होता था मैंने, वो छोटा मोटा कर लेता था, ऐसे ही चला एक दो तीन साल तक, ये लॉकडाउन के पहले तक।
ओके।
और उसके बाद और एक डाइट फॉलो किया मैं।
कौन सा डाइट?
और डाइट बोला तो खाने से पहले थोड़ा ये लेना है सलाद।
ओके आधा कच्चा आधा और आधा ही डीआईपी डाइट आपने फॉलो किया।
हाँ ऐसे ऐसे ऐसे
वो कितना टाइम किया आपने?
वो लगभग डेढ़ साल किया।
ठीक है डेढ़ साल। तो वो करने के बाद क्या हुआ?
वो करने के बाद वो करते करते फिर बीच में डाइट भी छूटा वैसे जाता था लॉकडाउन में, और मेरे घर वालों का भी कराता था, चलो ऐसे ही बोल के।
ठीक।
वो करने के बाद क्या हुआ बोले तो वो अचानक से एक दिन में दो साल की बात है, दो साल के नीचे, और सुबह सुबह नाश्ता करके थोड़ा आड़ा पड़ा तो हाथ पैर थोड़ा नीले हुए थे, नीले नीले, हाँ नीले हुआ तो थोड़ा पास में आर एम पी रहता ना, वो देखे स्ट्रोक, माइल्ड स्ट्रोक शायद बोल के थोड़ा उधर इधर हॉस्पिटल घूमे, और उस टाइम से मेरा गैस ज़्यादा बढ़ गया और मन का रोग भी ज़्यादा हो गया, टेंशन,
गीले हुए थे? नीले हो गए थे। ओके हाँ हाँ। ठीक है। क्या हुआ मन के रोग रोग में?
छोटा प्रॉब्लम भी बड़ा दिखने लगता था मैं, मतलब वो हाथी को भी समझाने वाला कुत्ते को नहीं समझा, छोटे चीज़ को भी नहीं समझा सकता था मैं, वैसा बदल गया। और ऐसे ऐसे ही चला। थोड़ा दवाई तो मेरे को एलोपैथी पे थोड़ा डर था, अरे लिए तो क्या होता तब तक ही। और उस टाइम में मैं राजू दीक्षित सर के वीडियो फॉलो होता था और आपके वीडियो थोड़ा कनेक्ट हुए मेरे को, आपको और आपको और राजू दीक्षित को थोड़ा कनेक्ट समझा मैंने।
समझ के थोड़ा आपको समझने लगा। ये कितना एक साल की बात है खाली, साल डेढ़ साल की बात है।
तो ये आपने मुझसे कंसल्ट किया था तीन फरवरी 2023 को, इस साल में ही आपने कांटेक्ट किया था ना?
जी सर।
तब आपने तकलीफ़ बोली थी कि आपको बहुत चिंता होता था और डकार बहुत आता था, 200 बार डकार आती थी आपको और ठंडी गर्मी दोनों से तकलीफ़ होती थी। तो अभी कैसा है वो सब लेने के बाद, मतलब आयुर्वेदिक इलाज करने के बाद?
अभी तो जब का अलग है सर, अब बिल्कुल अलग हूँ मैं तो।
अभी कैसे लग रहा है? अभी जो टेंशन होता था वो कैसा है आपका?
टेंशन तो पूरा कंट्रोल में आ गया है और थोड़ा बहुत है वो भी जाएगा, वो भरोसा आ गया और उसके
और जो ढकार बहुत आती थी वो कैसी है?
डकार तो ना के बराबर है सर अभी तो।
अब आपको जो 200 बार ढकार आती थी वो नहीं आती, राइट?
बिल्कुल नहीं,
फिर आपने बोला था कि आपको चक्कर जैसा आता था, वो कैसा है?
वो भी कंट्रोल में आ गया सर,
और नी का पेन और हील का पेन जो था वो?
पूरा कंट्रोल में आ गया सर। और क्या बोला तो मेरे आने के बाद भरोसा लगा कि मैं सही रास्ते पे जा रहा हूँ।
फिर आयुर्वेदिक डाइट आपने फॉलो किया, आपको साउंड सुन के हार्ट का जो धड़कन है वो बहुत बढ़ जाता था आवाज़ सुन के, वो कैसा है अभी?
हाँ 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 वो भी कंट्रोल में है सर अभी तो।
कितना परसेंट सौ में से आराम है उसमें?
एटी परसेंट अब सर।
एट्टी परसेंट आठ महीने में आराम है।
हाँ हाँ
फिर आपको बहुत ज़्यादा एनजाइटी होती थी और कान से आवाज़ आता था, वो कैसा है?
वो भी अच्छा लग रहा सर, आराम लगा।
अभी वो चला गया। ठीक, आपने आयुर्वेदिक डाइट और दवाई सब फॉलो की। हाँ, आपने बोला था आपको नॉनवेज हजम नहीं होता था और बाकी चीज़ें हजम नहीं होती थी, तेल वेल वाले, अब कैसा है वो?
अब तो सब कुछ खा रहा हूँ सर मैं, सब कुछ खा रहा हाँ सर,
अभी आप सब कुछ खा रहे हो, आपको सब कुछ अच्छे से हजम होता है। ठीक, अभी पाँच दिन पहले जो लतीफ़ जी है वो मुंबई आए थे क्योंकि उनको कमर के यहाँ पे सूजन था, ट्रैवलिंग से दर्द होता था और जो आपका ये सर्वाइकल जो है वो घसना चालू हो गया है, डिस्क का डिजनरेशन आपका होना चालू हुआ है। तो आठ दिन हमने उनको पाँच दिन के लिए ही आए थे, तो पाँच दिन आपको हमने तेल का बस्ती किया, मन्य बस्ती मतलब किया, अग्निकर्म, विद्ध कर्म, कपिंग, शिरोधारा, इतने सारे और अभ्यंग, इतने सारे ट्रीटमेंट किए। तो जब आप आ रहे थे तब कैसे थे और अभी कैसा है?
बहुत अच्छा है सर। मेरे को एक्चुअली पहले दिन में ही फ़र्क क्लियर मालूम हुआ मेरे नेक का स्टिफनेस होने दो, कुछ भी नींद बोलते हैं, ये पिछले दो तीन महीने से बेस्ट नींद सोया मैं ये पाँच दिन।
हाँ हाँ। नींद आपको दो सबसे अच्छी पाँच दिन में ही।
किस लिए होता है स्टिफनेस की वजह से रात में दो दो चार बार दस बार ऐसा ऐसा घूमना पड़ता, वो बिल्कुल नहीं। रात में दस बजे सोया बोला तो पाँच बजे नींद उछा रहा था।
मस्त सात घंटे की नींद अभी आपको आती है।
हाँ
और गर्दन का, कमर का दर्द कैसा है आपका?
फ्री हो गया सर, पूरा स्टिफनेस था, फ्री हो गया। अच्छा हाँ
टोटल फ्री हो गया। और आपको ट्रैवलिंग करने से तकलीफ होती थी, डर लगता था, वो कैसा है?
सर, मैं एक साल से किधर भी नहीं गया, डायरेक्ट इधर तक आया, इतना चुरा भी प्रॉब्लम नहीं।
अभी आप हैदराबाद से मुंबई आए, आपको कोई तकलीफ नहीं।
हाँ कोई तकलीफ़ नहीं।
ठीक है, तो आयुर्वेद का, का आपने डाइट प्रॉपर फॉलो किया, अभी आप सब कुछ हजम हो रहा है, सब कुछ खा पा रहे हो, दूध, नॉन वेज, वो सब, दाल चावल भाजी रोटी सब कुछ हजम हो रहा है।
जी सर। बिल्कुल बिल्कुल सर। बिल्कुल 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 सर।
ठीक, तो कैसा एक्सपीरियंस है आपका आयुर्वेद लेने से?
सर आयुर्वेद तो मैं दो तीन महीने वो भी ट्राई किया किधर हैदराबाद से। हाँ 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 दो तीन महीने ट्राई किया वो कुछ डाइट का कुछ नहीं बताते थे, खाली गोली लिखते थे, खाता था आता था, फ़र्क नहीं उनको, फिर अगले महीने बोलता था।
अच्छा, हैदराबाद में आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखाया। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
फिर भी मेरे को उधर इधर तो बिल्कुल अलग है सर, वो मन को लगा मेरा आयुर्वेद है, लेकिन उधर का इधर का बिल्कुल अलग है।
हम्म। हैदराबाद और मतलब आपको जो यहाँ पे डाइट और मेडिसिन दी, डाइट आपको दिया तो आपको ज़्यादा अच्छा।
आ, हाँ आप जो बोलते हैं खाने का भी बोलते हैं, नहीं खाने का भी समझाते हैं, वो बहुत अच्छा है।
ठीक, गुड।
हाँ
तो अभी आपका चक्कर, गर्दन दर्द, डकार, बाकी जो आपको दिल बहुत हार्ट बीट धक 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 बढ़ जाता था, वो सब अभी अच्छा लगता है आपको?
बहुत अच्छा सर, पूरा पूरा प्रॉब्लम एटी परसेंट अब मेरे क्लियर है और भरोसा इतना है कि आगे बिल्कुल नहीं रहेगा, इतना भरोसा।
एट्टी परसेंट। ठीक, ठीक है। लतीफ़ जी की इच्छा है, उनको दो चीज़ें चाहिए कि वो चाहते हैं एक वो क्रिकेट खेल पाए और एक ट्रैवल कर पाए, राइट? तो हमें उम्मीद है कि तीन चार महीने में वो इन दोनों के लायक हो पाएंगे। अभी भी आपने बीच में सौ किलोमीटर कुछ ट्रैवल किया था, राइट?
हाँ
ये लतीफ़ जी थे जिनको इनके साथ क्या हुआ था कि स्टेरॉइड लिया था, हड्डियां कमज़ोर हुई थी उसके कारण, फिर कच्चा खा खा के या फिर बहुत ज़्यादा रूखे आइटम खा खा के उनके शरीर में वायु बढ़ गया था और वायु बढ़ने के कारण उनको हड्डियों का दर्द, डकार बहुत आना, डर बहुत लगना, नींद ना आना और सर्वाइकल का पेन, ये सब हो रहा था। तो आयुर्वेद में जो वात की चिकित्सा है, वात और कफ की हमने पहले चिकित्सा की। अब हाँ, हम अपने कई पेशेंट्स को बस्ती, रोज़ बस्ती लेने बोलते हैं और कुछ पेशेंट्स को तो ज़िंदगी भर बस्ती लेने बोला है, उसमें से लतीफ़ जी एक है। तो लतीफ़ जी, अभी आप घर पे बस्ती लेते हो, राइट?
जी सर।
तेल का बस्ती लेते हो, दूध का बस्ती लेते हो, कितने महीने से ले रहे हो आप?
ये दूध का चालू करके दो महीने के ऊपर,
दो महीने से ले रहे हो। और तेल का बस्ती कितने महीने दिन से ले रहे हो?
वो भी दो महीने हुआ।
दो महीना से तेल और दूध का बस्ती आप एक रोज लेते हो, राइट?
हाँ हाँ सर।
वो तेल और दूध का बस्ती लेने से आपको कैसे लगता है?
मतलब सर आप मेरे को कितना भरोसा है ना, आप जो भी बताते हैं मैं कर लेता जाता हूँ, अब भी और फ्यूचर भी। हाँ और मेरे को फ़र्क दिखे तो ही मैं ये करता हूँ, मैं ऑलरेडी पूरा देख के आ चुका हूँ, मेरे को फ़र्क दिखा तो ऑटोमेटिक मैं करता हूँ।
तो वो बस्ती लेने से कैसे लगा आपको? अच्छा लगा?
अच्छा लगा, अच्छा लगा सर, बहुत अच्छा।
क्या इम्प्रूवमेंट लगा वो लेने से आपको?
मतलब ये सब सर छोटा छोटा चीज़ है, लेकिन अच्छा लगता जाता, थोड़ा थोड़ा चेंज।
करते हो तो आपको थोड़ा थोड़ा अच्छा लगते जाता है। तो उनको हमने कंटिन्यू बस्ती लेने बोली है क्योंकि उनकी जो हड्डी है अब एज के साथ वो कड़क होती जा रही है, स्ट्रेट जिसको बोलते हैं, लचक जो होती है वो कम हो रही है और थोड़ा डीजनरेशन था। तो वो तो अभी हमने अग्निकर्म और कपिंग किया तो आपको अच्छा खासा उसमें आराम है, बट वो अगर नित्य बस्ती की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो उनको फ्यूचर में कभी भी हड्डियों की तकलीफ़ नहीं होगी। तो आप में से ऐसे लोग इस वीडियो के द्वारा हम आपको ये बोलना चाहते हैं कि आप में से जो भी लोग जॉइंट पेन की तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा गैस होती है, ढकार होती है, आप आयुर्वेद फॉलो कीजिए। आयुर्वेद से अच्छा खासा आराम मिलता है। पंचकर्म करेंगे तो और कई गुना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट मिलेगा। बट जितने भी डॉक्टर के अगर आप कोई आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जा रहे हो तो वहाँ जाकर आप डाइट चार्ट ज़रूर मांगिए और वो डाइट फॉलो कीजिए। क्योंकि लतीफ़ जी आपने पहले भी दिखाया था बट आपको डाइट नहीं मिली थी इसलिए आराम नहीं मिल रहा था राइट?
हाँ सर।
और पेशेंट इसलिए कंफ्यूज रहते कि क्या खाएं क्या ना खाएं। तो आप डाइट फॉलो करेंगे तो आपको चाहे हड्डी की बीमारी हो, गैस की तकलीफ हो, मानसिक बहुत ज़्यादा गलत विचार आते हो, हार्ट बीट बढ़ जाता हो, वो सब की सब चीज़ें आयुर्वेद से अच्छे से ठीक होती है। तो आप वो सारी चीज़ें अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर को दिखा के ठीक करा सकते हैं। ठीक, तो ये तो थे लतीफ़ जी। जाने से पहले कुछ और आप बोलना चाहेंगे आयुर्वेद के एक्सपीरियंस के बारे में?
हाँ सर, बता दिया ना सर, बिल्कुल आँख मूंद के चले सकते।
आँख मूंद के, वो थोड़ा सा उनके हैदराबादी टोन है तो आँख मूंद के चले ऐसे बोलते हैं, मतलब आँख मूंद के आप अब आयुर्वेद फॉलो आए। ठीक, तो ये उनका एक्सपीरियंस था। हमने ऐसे ही नरेश जी का एक्सपीरियंस शेयर किया था। बहुत सारे पेशेंट, कुछ ही पेशेंट है जो रेडी होते हैं फीडबैक देने के लिए, कैमरा में सामने आने के लिए। इसलिए जो जो पेशेंट अपना आयुर्वेद के बारे में फीडबैक देते जाएंगे उनका वीडियो हम आपके साथ शेयर करते जाएंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे।